Hello everyone and welcome to my channel My Classroom. तो यहाँ हम पढ़ रहे हैं और एग्ज़ाम्स बहुत पास में हैं, तो I hope आप सब बच्चे अच्छे से रिवीजन कर रहे होंगे। और अगर कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसको दोबारा से पढ़ेंगे और अच्छे अच्छे मार्क्स लाएंगे। तो चलिए आज देखते हैं आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आपने कभी कोई ऐसी जगह देखी है जहाँ पर सब कुछ उल्टा पुल्टा है? मतलब जैसे हम पैरों से चलते हैं और उस अजीब सी जगह पर लोग अपने सिर से, से चलते हैं। वहाँ बच्चे रात में स्कूल जाते हैं और हम दिन में स्कूल जाते हैं। क्या आपको पता है किसी ऐसी जगह के बारे में? और अगर कोई ऐसी जगह है तो उस जगह को क्या कहेंगे? उस जगह को कहेंगे Topsy-turvy Land. Topsy-turvy मतलब उल्टा पुल्टा, उल्टी सीधी जगह, ठीक है। तो ऐसी ही हमारी एक ये पोम थी Topsy-turvy Land जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ी है। तो अब इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, उसकी कुछ एक्सरसाइज करेंगे, कुछ क्वेश्चन आंसर करेंगे और कुछ वर्ड मीनिंग्स और अपना जीके बढ़ाएंगे और साथ में pronunciation सीखेंगे कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स की। तो ये जो हमारा लेसन है ये है हमारा U P Board बोर्ड की Marigold बुक और क्लास फाइव का, और यूनिट है हमारी सेवन यूनिट चल रही है। और तो चलिए शुरू करते हैं अपना लेसन। तो हमारा पोम था यानी लेसन था Topsy-turvy Land. तो ये है उसके कुछ न्यू वर्ड्स। वैसे पोम में कुछ भी वर्ड्स मुश्किल नहीं हैं, बट फिर भी कुछ वर्ड्स हैं जो एक बार हम देख लेते हैं। Topsy-turvy इसका मतलब है अपसाइड डाउन, यानी अगर आप ऐसे सीधे हो, आपका सर यहाँ है तो यहाँ पर सर यहाँ होता है और यहाँ होती है पैर। तो हम ऐसे चलते हैं और ये अपने सर से चलते हैं। बाप रे, कितना मुश्किल होगा ना ऐसे चलना। बट एनीवे ये सब एक इमेजिनेशन है, हो सकता है कहीं हो ऐसी, बट मुझे तो नहीं पता है। चलिए नेक्स्ट है pleasure. Pleasure feeling of enjoyment, मतलब जब हमें कोई काम करके मज़ा आता है, जैसे खेल, हम जब हम अपने फ्रेंड्स के साथ होते हैं तो हमें बहुत मज़ा आता है, जब हम अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं तब भी बहुत मज़ा आता है। उस जो आ, हम एंजॉय करते हैं उसको कहते हैं प्लेजर। ग्रैंड, ग्रैंड मतलब बिग और ग्रेट फन, मतलब बहुत ही मज़ा आया, it was मतलब ये बहुत अच्छा ग्रैंड था, बड़ा था, ठीक है। तो उसका मतलब होता है ग्रैंड यानी ग्रेट फन, यानी बहुत अच्छा मज़ा आना या कोई चीज़ का बड़ा होना। तो देखते हैं नेक्स्ट हमारी जो एक्सरसाइज है वो क्या है। नेक्स्ट है रीडिंग इज फन। तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है when do children go to school in Topsy-turvy Land. मतलब जो Topsy-turvy Land है उसमें बच्चे स्कूल कब जाते हैं, when means कब जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर।
तो हमारा इसका आंसर है in Topsy-turvy Land children go to school at night. मतलब Topsy-turvy Land में बच्चे रात में स्कूल जाते हैं, जबकि हम सब दिन में जाते हैं। नेक्स्ट है in the poem if buses travel on the sea then where do the boats travel, how should it rightly be. मतलब कि पोम के हिसाब से अगर बसेस सी में ट्रैवल करती हैं then where do the boats, अगर बस ट्रैवल सी में ट्रैवल करती हैं तो बोट्स कहाँ ट्रैवल करती हैं। How should it rightly be, तो मतलब ये कैसे ठीक होना चाहिए या कैसा होना चाहिए। So in the poem boats travel in the street, they should travel on the sea. तो जो बोट्स हैं वो स्ट्रीट पर ट्रैवल करती हैं जबकि उनको सी में ट्रैवल करना चाहिए। तो यही है इसका आंसर। इसका मतलब है कि कुछ Topsy-turvy Land में होता है और कुछ हमारी लैंड में होता है, दोनों में थोड़ा डिफरेंस है। तो चलिए देखते हैं। Number one, people walk on their heads. तो पीपल Topsy-turvy Land में लोग अपने सर पर से चलते हैं, तो लैंड में कैसे चलते हैं, चलिए। सो फर्स्ट में है people walk on their feet, ठीक है। तो Topsy-turvy में वो चलते हैं अपने हेड पर और लैंड पर वो चलते हैं अपने फीट्स पर, मतलब अपने पैरों पर चलते हैं। सेकेंड है the buses run on the sea. तो जो बसें Topsy-turvy Land में बसेस सी पर चलती हैं और हमारी लैंड में बसेस कहाँ चलती हैं, बसेस रन ऑन लैंड। तो सेम आप लिख सकते हैं the buses run on the land. So number third है, थर्ड है आ, हमारा they wear hats on their head. मतलब लैंड में जो हैट है वो हमारा हेड पर पहनते हैं पहनते हैं और यहाँ पर ऑन their feet. Same है they wear hats on their feet. Next ये है Topsy-turvy Land, boats travel in the street. जो बोट है वो ट्रैवल स्ट्रीट पर ट्रैवल करती है और यहाँ पर ऑन सी। तो आप लिख सकते हैं boats travel on the sea. Next fifth, land में people pay for what they get. मतलब हम जो हमें मिलता है हम उसके लिए ही पे करते हैं, या हम जब पे करते हैं तो वो चीज़ हमें मिल जाती है। बट यहाँ people don't pay for what they don't get, यहाँ हम लगा देंगे डोंट। तो people pay for what they don't get. तो ये है difference between Topsy-turvy Land and on our land.
अभी चलिए देखते हैं फन विद साउंड्स। इंग्लिश में साउंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर हमें पर्टिकुलर लेटर की साउंड अच्छे से आती है तो उसका हम जो pronunciation होता है उस वर्ड का, उस लेटर के हिसाब से वो हम अच्छे से इंग्लिश को बोल सकते हैं। तो चलिए हम सीख लेते हैं कुछ pronunciation. यहाँ पर है, ये देखिए S U R E S U R E S U, इसका मतलब है जर, यानी प्लेजर। आप लोग मेरे साथ बोलिए, प्लेजर, ट्रेजर, मेजर। तो यहाँ पर जो साउंड है वो है जर, प्लेजर, ट्रेजर, मेजर। ये है वेयर, टेयर, स्टेयर, वेयर। तो साउंड आ रही है हमारे पास ए, नॉट ये वियर नहीं है, ये है वेयर, टेयर, स्टेयर, वेयर। ना तो ए है पर्टिकुलर ना ई है, ठीक है। उन दोनों के बीच की बहुत सॉफ्ट सी साउंड है वेयर, टेयर, स्टेयर, वेयर। अभी यहाँ पर है प्लान्ड, कैंड, स्कैंड, स्ट्रैंड। तो जो डी है वो अगेन बहुत सॉफ्ट साउंड है। हम प्लान्ड नहीं बोलते, कैंड नहीं बोलते, हम बोलते हैं planned, canned, scanned and strand. यह Topsy-turvy, hurly burly, curly whirly, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारी जो एक्सरसाइज है, let's talk. Let's talk. The words in the sentences are jumbled here. तो यहाँ कुछ सेंटेंसेस हैं, ये जम्बल, इसमें जो वर्ड्स हैं वो जम्बल्ड हो गए हैं। जम्बल्ड होते हैं कि जब हम उनका ऑर्डर आगे पीछे हो जाता है। तो rearrange them to make meaningful sentences. तो हमें इनको मीनिंगफुल बनाना है, यानी रीअरेंज करना है जिससे एक प्रॉपर सेंटेंस बन जाए। Words that begin with a capital letter are the first word of the sentences. तो इसमें जो भी जो वर्ड कैपिटल लेटर से शुरू है वो सेंटेंस का फर्स्ट वर्ड होगा। तो ये इन्होंने थोड़ा सा हमें हिंट दिया है यहाँ पर। तो फर्स्ट है Renu naughty is a girl. तो आर रेनू कैपिटल है तो it means ये फर्स्ट वर्ड है। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, Renu is a naughty, N A U G H T Y, naughty girl. तो Renu is a naughty girl, ये ऐसे होगा, ठीक है। सेकंड है untidy room her always is. तो हर कैपिटल है तो ये फर्स्ट होगा। तो her room is always untidy. तो one two three four, so her room is always untidy, ठीक है। Third, mother her advises her clean to it. तो यहाँ पर है ये हर है which starts with capital, तो इट मीन्स ये फर्स्ट वर्ड है। So her mother advises her to clean it. Her mother advises her to आएगा फिफ्थ टू क्लीन इट. ये देखिए, her mother advises her to clean it. Next, never listens she her mother to. तो अगेन एस कैपिटल है, मतलब ये फर्स्ट वर्ड है। तो she never listens to her mother, she never listens to her mother. ये हमारा ऐसे आप ये कर लीजिए। Next, kind of what child a you are. तो अगेन इसमें जो डब्लू कैपिटल है तो मतलब ये फर्स्ट है। What kind of a child are you. So what kind of a child are you, ये ऐसे होगा। What kind of a child are you. ठीक है, तो जब हम इसको एक बार ठीक कर देंगे, मतलब अरेंज कर देंगे, तो ये प्रॉपर सेंटेंस बन जाएंगे। चलिए अब है बड़ा ही इंटरेस्टिंग पार्ट है। Two stories got mixed up, sort them out and write them in the appropriate boxes. तो ये कुछ यहाँ पर सेंटेंसेस हैं, इसमें दो स्टोरीज मिक्स हो गई हैं और इन दोनों स्टोरीज को हमें अलग-अलग लिखना है। तो पहले पढ़ लेते हैं। फर्स्ट है, we thought the lion had eaten someone. Second, suddenly the kite lifted him off the ground and took him over the tree tops. Third, he saw a shoe in the lion's cage. Fourth, finally the kite brought him back to the park. तो इसके नेक्स्ट है, our class had gone to the zoo. Puran was flying the brand new kite in the park. Some children stood and screamed and some ran to the director of the zoo. Puran was frightened and excited. The lion had not eaten anyone because the shoe was one of lion's toys. तो अब देखिए, ये है हमारी one magic kite and second है who did the lion eat. तो हमें वो जो सेंटेंसेस मिक्स हो गए हैं उसमें से, उसमें से अरेंज करके कुछ सेंटेंसेस यहाँ लिखने हैं जो इस कहानी को सूट करते हैं और कुछ हमें यहाँ लिखने हैं। तो चलिए देखते हैं कि मैजिक काइट में कौन-कौन से सेंटेंसेस सूट होते हैं। तो पहला है हमारा, इसमें आएगा शायद कि <coughs> सॉरी, यस, पहला आएगा ये, Puran was flying the brand new kite in the park. तो ये हमारा, हम इसमें लिखेंगे, इसमें हम लिख देंगे magic, M M A G I, magic one, मतलब ये फर्स्ट सेंटेंस है। Puran was flying the brand new kite in the park, ठीक है, फर्स्ट। अभी सेकंड क्या होता है इसमें, चलिए नेक्स्ट इसमें देखते हैं। तो यस, सडनली ये होगा एम, एम यानी magic two. Suddenly the kite lifted him off the ground and took him over the tree tops. मतलब तभी काइट ने उसको ऊपर उठा लिया और पेड़ों के ऊपर से ले गई। अभी जो थर्ड होगा, अब क्या हुआ, पूरन काइट उड़ा रहा था, फिर काइट उसको ऊपर ले गई। अब थर्ड होगा ये magic, magic three, Puran was frightened and excited. तो पूरन बहुत डर गया था और बहुत एक्साइटेड भी था। अब नेक्स्ट होगा हमारा इसमें फाइनली, ये है fourth, finally the kite brought him back to the park. ये है मैजिक काइट का फोर्थ वन। तो ये हमारी कहानी पूरी होती है मैजिक काइट। तो ये हमारा हो गया है पहले, तो चलिए देखते हैं। तो हमारा इसमें फर्स्ट था Puran was flying the first, ये है। सो फर्स्ट है Puran was flying the brand new kite in the park. इसको हम ऐसे सर्कल कर लेते हैं, यानी ये फर्स्ट मैजिक काइट का है। Then second है हमारा इसमें, yes, suddenly the kite lifted him off the ground, ठीक है। एंड then third है इसमें हमारा, this one is third, Puran was frightened and excited. Then fourth है finally the kite brought him back to the park. ये हो गए हमारे चार फॉर द मैजिक काइट। अभी नेक्स्ट जो हमारी कहानी है, ये कहानी है हमारी, यहाँ पर आ गए हमारे चार सेंटेंस। नेक्स्ट है who did the lion eat, मतलब लायन ने किसको खाया। तो चलिए देखते हैं क्या हमारे पास। सो, सबसे पहले है इसमें हमारा आएगा our class had gone to the zoo. तो ये आएगा हमारा, यहाँ मैं टिक कर देती हूँ, तो मतलब ये सेकंड कहानी का है first part, first sentence, our class had gone to the zoo. अभी सेकंड इसमें आ सकता है the lion had not because the shoe was one of lions. Okay, next देखते हैं। We thought the lion had eaten someone, he saw a shoe in the lion's cage suddenly. Okay, इसमें दो हैं हमारे, we thought the lion had eaten someone, he saw a shoe in the lion's cage. तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा, he saw a shoe in the lion's cage. हाँ, तो ये आएगा हमारा इसमें second, he saw a shoe in the lion's cage, ये है हमारा सेकंड। थर्ड है हमारा ये we thought the lion had eaten someone, third, this is the, this is the third one. हमने एक, uh, उसने मतलब एक शू लायन के केज में देखा तो उसे लगा कि लायन ने किसी को खा लिया है, ठीक है। तो बट यहाँ पर है, नेक्स्ट है some children stood and screamed and some ran to the director of the zoo. तो जब कुछ बच्चों ने एक शू वहाँ पर उसके केज में देखा तो कुछ बच्चे डर गए, चिल्लाने लगे और कुछ जू का जो डायरेक्टर था उसके पास भागे। बट द लायन हैड, ये है लास्ट वन हमारा, the lion had not eaten anyone, but lion ने किसी को नहीं खाया था because the shoe was one of the lion's toys. वो जो शू था वो लायन का एक टॉय था। तो इस तरह से हमारी ये दोनों कहानियाँ यहाँ पर पूरी होती हैं। तो चलिए देखते हैं अभी। ओके, तो अभी हमारी जो कहानियाँ हैं दोनों पूरी हो गई हैं और साथ में ही हमारा लेसन यानी जो पोम है द Topsy-turvy Land भी कंप्लीट हो गई है। तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी और अगर कुछ डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम इसको दोबारा से पढ़ेंगे और करेंगे क्योंकि अभी एग्ज़ाम्स आने वाले हैं तो हमें बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए और सीखते रहिए। और अगर चैनल अच्छा लगता है, समझ में आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।